Hello students, Trisha Saxena here और आज का टॉपिक है entoprocta माइनर फाइलम्स में हम पढ़ रहे हैं और हम इसमें इसके कैरेक्टर्स पढ़ेंगे, इसका थोड़ा स्ट्रक्चर पढ़ेंगे और इसकी एफिनिटीज़ पढ़ेंगे। एफिनिटीज़ का मतलब होता है इसका रिलेशनशिप या इसकी सिमिलैरिटीज़ कौन कौन से अदर फाइलम्स और माइनर फाइलम्स के साथ होती है। तो जनरल कैरेक्टर्स में अगर हम स्टार्ट करते हैं तो पहली बात तो ये है कि नाइनटीन सेंचुरी में इसकी डिस्कवरी हुई थी और उस टाइम पे इसे इस entoprocta को एक्टोप्रोक्टा के साथ एक ही फाइलम में रखा गया था जिसका नाम था ब्रायोजुआ। उसके बाद जब इसके कैरेक्टर्स में, उन दोनों के कैरेक्टर्स में डिसिमिलैरिटीज़ भी मिली काफ़ी, तो इनका अलग अलग फाइलम बना दिया गया। तो माइनर फाइलम्स होते क्या हैं? माइनर फाइलम्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो आपके मेजर फाइलम्स में नहीं आते हैं उनके कैरेक्टर्स की वजह से, प्लस इनका कोई इकोलॉजिकल इम्पोर्टेंस नहीं होता है, मतलब दुनिया में ये इतने इम्पोर्टेंट नहीं हैं और ये ऐसी ऐसी जगह जाए पाए जाते हैं जहाँ पर इंसानों का पहुँचना थोड़ा मुश्किल होता है और इनकी कोई इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस भी नहीं है। इनके बारे में पढ़ाई करके कोई पैसा भी नहीं कमाया जा सकता है, इसलिए ये फाइलम्स जो हैं वो माइनर फाइलम्स कहलाते हैं। और इसमें स्पीशीज़, जो नंबर ऑफ़ स्पीशीज़ हैं वो बहुत कम होती हैं, तो इसलिए इसका नाम माइनर है क्योंकि नंबर ऑफ़ स्पीशीज़ इसमें कम होती हैं और they are of no importance. तो entoprocta में क्या होता है, इसके जो जनरल कैरेक्टर्स हैं अगर हम बात करें तो सबसे पहला तो ये सिसाइल होते हैं। सिसाइल का मतलब होता है किसी सबस्ट्रेट से जुड़े रहना, यानी कि ये किसी जगह पर फिक्स्ड रहते हैं। जैसे पौधे जो हैं वो फिक्स्ड होते हैं रूट्स के थ्रू सॉइल में, ऐसे ये भी सिसाइल नेचर के होते हैं। इनका बॉडी जो है वो एक राउंड और ओवल मास में डिवाइडेड होता है जिसे कैलिक्स कहा जाता है। और ये जो कैलिक्स है इसके अंदर सारे विसरल ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, यानी इनका स्टमक हुआ, इनका माउथ हुआ, एनस हुआ, वो उस कैलिक्स के अंदर होते हैं। और ये कैलिक्स जो है वो स्टॉक के ऊपर लगा हुआ होता है। ठीक है, मैं आपको इसका डायग्राम दिखाती हूँ। ये देखिए, इसका डायग्राम आप देख सकते हैं। नीचे स्टोलोन है जो उसका बेस है, उस बेस में से ये निकल रहे हैं पौधों की तरह एक स्टॉक के थ्रू, है ना। और ऊपर जो आपको दिख रहा है राउंड शेप का स्ट्रक्चर जिसमें बहुत सारे टेंटिकल्स हैं, ये इसका कैलिक्स कहलाता है। ठीक है, और जब ये कैलिक्स बंद रहता है, जैसे मतलब कली होती है ना, कली जब बंद रहती है तब उस फॉर्म में ये ज़ूऑइड्स कहलाते हैं और फिर ये मैच्योर होके कैलिक्स फॉर्म करते हैं। ठीक है, तो इनका जो कैलिक्स होता है इसमें इनके सारे ऑर्गन्स होते हैं। और कैलिक्स का जो फ्री एंड दिख रहा है, जहाँ पे इसके टेंटिकल्स दिख रहे हैं, इनका जो फ्री एंड होता है वहाँ पे टेंटिकल्स का पूरा सर्कलेट प्रेजेंट होता है। एक सर्कल में टेंटिकल्स होते हैं जो अंदर से सीलिएटेड होते हैं और मदद करते हैं फूड को ग्रास्प करने के लिए पानी में से। ठीक है, उसके बाद इसका जो माउथ और एनस होता है वो भी इनके फ्री सरफेस पर खुलता है कैलिक्स के। और ये जो होते हैं कैलिक्स, ये सोलिटरी भी होते हैं और कॉलोनियल भी होते हैं। मतलब आपको ये अकेले भी मिलेंगे, सोलो फॉर्म में भी मिलेंगे और ऐसे झुंड में भी मिलेंगे, कॉलोनियल फॉर्म फॉर्म में भी मिलेंगे। और ये अक्सर मैरीन होते हैं, ज़्यादातर खारे पानी में पाए जाते हैं। और इनकी कुछ जीनस होती हैं अनाटेला, ये फ्रेश वाटर में भी पाई जाती हैं, तो ये एक्सेप्शनल केस हैं, है ना। और ये ज़्यादातर माइक्रोस्कोपिक होते हैं क्योंकि इनकी लेंथ जो है फाइव मिलीमीटर से भी कम की होती है, है ना। अगर हम इनके स्ट्रक्चर की बात करें तो आपको इसका स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर में मेन फीचर्स क्या है कि इसमें ऊपर का जो कैलिक्स होता है वो इसका मेन बॉडी पार्ट है। ये कैलिक्स का ही स्ट्रक्चर बताया गया है, ये मेन बॉडी पार्ट है इस ऑर्गेनिज्म का। और इसके कैलिक्स के ऊपर बहुत सारे टेंटिकल्स का एक मुकुट होता है, क्राउन होता है, ठीक है। और नीचे क्या होता है, स्टॉक होता है जिसके थ्रू ये स्टोलोन से जुड़े होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद इनका जो कैलिक्स होता है वो लेटरली फ्लैटेंड, चपटा होता है, ठीक है। और इनके जो टेंटिकल्स होते हैं कम से कम ये आठ से तीस टेंटिकल्स होते हैं और सारे के सारे एक साइज़ के होते हैं और इवनली स्पेस्ड भी होते हैं। मतलब इन दो दो टेंटिकल्स के बीच की जो स्पेस है, दूरी है, वो भी एक जैसी होती है। सिर्फ कहाँ पर अलग होती है, जहाँ पर इनके एनल एनल एंड होता है, जहाँ पर इनका एनस ओपन होता है और जहाँ इनका माउथ ओपन होता है, बस वहाँ पर थोड़ा सा स्पेस कम रहता है, अदरवाइज़ ये इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। अंदर से सीलिएटेड होते हैं, ये मैंने आपको बता ही दिया है ना। फिर कैलिक्स जो होते हैं इनके दो सरफेस हैं। इनका वेंट्रल एरिया कौन सा कहलाता है, जो ऊपर गुलाबी रंग का आपको एरिया दिख रहा है, जो ऊपर आपको कॉन्वेक्स एरिया दिख रहा है, वो इनका क्या कहलाता है, कॉन्वेक्स कह रही हूँ, सॉरी, कॉन्केव एरिया दिख रहा है, है ना, जैसे कटोरी जैसा दिख रहा है ना, तो ऊपर का एरिया इनका वेंट्रल कहलाता है और नीचे का तला जो है वो डॉर्सल सरफेस कहलाता है, है ना। फिर उसके बाद माउथ और एनस जो होते हैं वो वेंट्रल सरफेस पे ओपन होते हैं। आप देखोगे इसके डायग्राम के स्ट्रक्चर में आप देखिए कि ये जो फिरोज़ी कलर से जो मैंने पूरा बनाया है इसका डाइजेस्टिव सिस्टम है। और राइट हैंड साइड में आप देखेंगे तो आपको एनस दिखेगा और राइट साइड में आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको माउथ और अपर लिप, लोअर लिप नज़र आएंगे, ठीक है। तो ये उसका माउथ है, यानी कि जब भी टेंटिकल से पानी अंदर आता है खाना लेते हुए तब ये माउथ में इसकी एंट्री होती है, ठीक है, माउथ में इसकी एंट्री होती है। तो इसके माउथ और एनस जो है ऑपोजिट एंड्स में है, लेकिन दोनों ओपन कहाँ हो रहे हैं, वेंट्रल सरफेस पे ही, ऊपर की तरफ ही, ठीक है। फिर इनका आप माउथ के पास देखोगे तो इनके माउथ के पास जो होता है नेफ्रीडियोपोर भी प्रेजेंट होते हैं, जिन्हें प्रोटोनेफ्रीडिया कहा जाता है। देखो ये ग्रीन कलर का जो मैंने किडनी बीन शेप का स्ट्रक्चर बनाया है राजमा जैसा, वो इनका प्रोटोनेफ्रीडिया कहलाता है, जिसमें फ्लेम बल्ब होते हैं, इनके एक्सक्रीशन में मदद करते हैं, ठीक है। वेस्टिब्यूल क्या होता है कि आपको ये जो गुलाबी रंग का दिख रहा है, इसके अंदर पूरी कटोरी रखी हुई है, तो उस कटोरी के अंदर जो पूरी खाली जगह प्रेजेंट है, जो कैविटी प्रेजेंट है, जो माउथ और एनस के बीच में आती है, इसको इसका वेस्टिब्यूल या एट्रियम कहा जाता है। ये देखिए, है ना, ये इसका एट्रियम कहलाता है या इसे वेस्टिब्यूल भी कहते हैं। और इसके वेस्टिब्यूल का वो हिस्सा है ना जो कि गोनोपोर और एनस के बीच में आता है, है ना, यानी कि एनस आपको दिख रहा होगा, एनस दिख रहा है, और वो ग्रीन कलर की जो कैविटी दिख रही है, ये ग्रीन कलर का जो मैंने बनाया ओवरी, इसके बीच का जो ये हिस्सा दिख रहा है, ये हिस्सा जो है इसका ब्रूड चैम्बर कहलाता है। और इसमें आपको बढ़ते हुए अलग-अलग स्टेज में बहुत सारे एम्ब्रियोज दिखाई देंगे। जैसे कि मुर्गियों का दड़बा होता है, उसमें कोई मुर्गी अंडे के फॉर्म में ही रहती है, कोई थोड़ी बड़ी हो चुकी होती है, कोई पैदा हो रही होती है, ऐसे स्टेजेस होती हैं। तो इसमें भी क्या होता है कि अलग-अलग स्टेजेस के इसमें एम्ब्रियोज नज़र आते हैं। फिर इसके बाद आप देखोगे कि माउथ, माउथ के बाद ईसोफेगस आता है, जैसे हमारा भी फूड पाइप होता है, ऐसे इसमें भी फूड पाइप है। फिर उसके बाद स्टमक देखो, है ना, स्टमक दिख रहा है, ये पूरा फिरोजी कलर का जो आपको दिख रहा है, ये पूरा अंदर यही है आपका डाइजेस्टिव सिस्टम। तो माउथ हो गया, ओवरी हो, सॉरी स्टमक हो गई, ईसोफेगस हो गया, उसके बाद इसकी इंटेस्टाइन आती है, और इंटेस्टाइन के बाद, सॉरी बैकग्राउंड में थोड़ा शोर है, तो इसके बाद आता है आपका इंटेस्टाइन और उसके बाद आता है एनस, है ना, रेक्टम और एनस। तो ये जो है इसका पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम है। अब आप राइट हैंड साइड में देखोगे तो आपको ग्रीन कलर का जो सर्कल दिख रहा है वो इसकी ओवरी है, और जो राजमा के शेप का ग्रीन कलर का सर्कल दिख रहा है वो इसका प्रोटोनेफ्रिडिया है, जो एक्सक्रीशन में मदद करता है, ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे कि जो इसका कैलिक्स है, इसके आसपास जितनी भी खाली जगह है, जो खाली कैविटी दिख रही है, ये कैविटी जो है वो सूडोसील कहलाती है, फॉल्स सीलोम, ठीक है। फिर उसके बाद ये जो ब्रूड चैम्बर दिख रहा है, इसमें आपको डिफरेंट स्टेजेस की एम्ब्रियोज दिख रहे होंगे, है ना, और उसके नीचे एक काले रंग का राजमा जैसा मैंने बनाया है, वो उसका ग्लैंड सेल है, ठीक है, ग्लैंड सेल। और उसके बाद यही इसका जो है गोनोडक्ट कहलाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें, इसके अलावा अगर हम बात करें तो आउटलाइन जो मैंने हरे रंग की आउटलाइन बनाई है, हरे रंग की जो मैंने आउटलाइन बनाई है, ये इसकी क्यूटिकल है। ये क्यूटिकल जो है कटोरी के नीचे नीचे रहती है, टेंटिकल्स के पास में ये एब्सेंट होती है, ठीक है। टेंटिकल्स और वेस्टिब्यूल के पास इनका क्यूटिकल प्रेजेंट नहीं होता। और ये डायग्राम जो है पैडिसिलेनिया का है, जिसका डाइजेस्टिव ट्रैक कैसा है, यू शेप्ड का है। अगर हम इसके नर्वस सिस्टम की बात करें, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, मैंने ये सारी चीज़ें इसमें लिख रखी हैं एज ए नोट्स, आप इसे अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं पढ़ के। ये है entoprocta के कैरेक्टर्स, है ना, जस्ट टेक the screenshot. और ये है स्ट्रक्चर, और अभी इसका स्ट्रक्चर कंटिन्यू चलेगा। नर्वस सिस्टम पे आते हैं।
इसका जो नर्वस सिस्टम होता है इसमें एक गैंग्लियोनिक मास होता है। गैंग्लियन का मतलब होता है नसों का, या जो तंत्रिकाएँ होती हैं वो जहाँ पर इकट्ठी हो जाती है, एक गुच्छा बन जाता है, उसे हम गैंग्लियन कहते हैं। तो इसमें एक मेन गैंग्लियोनिक मास होता है जो कि वेंट्रल सरफेस, स्टमक के वेंट्रल सरफेस पे यानी ऊपर की तरफ प्रेजेंट होता है स्टमक और वेस्टिबुलर वॉल के बीच में। और इस गैंग्लियोनिक मास में से तीन पेयर नर्व्स निकलती हैं जो कि टेंटिकल्स के पास जाती हैं। सेंस ऑर्गन्स कैसे होते हैं इनके? सेंसरी नर्व सेल्स प्रेजेंट होते हैं टेक्टाइल टाइप के। टेक्टाइल मतलब जो टच वाला सेंस फील कर पाते हैं, ठीक है। और उस टेक्टाइल सेंसरी ऑर्गन में एक से ज़्यादा ब्रिसल्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे ब्रश होता है ना, ऐसे ब्रश प्रेजेंट होते हैं जिन्हें ब्रिसल्स कहा जाता है। और ये इसके सेंसरी ऑर्गन्स हैं, ये फील करते हैं अगर इनका कोई प्रे या इनका कोई शिकार इनके आसपास होता है तो। रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो ये यूजुअली हर्माफ्रोडाइटिक भी होते हैं और डायोशियस भी होते हैं। हर्माफ्रोडाइटिक का मतलब होता है कि एक ही बॉडी में मेल और फीमेल दोनों तरह के पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं, और डायोशियस का मतलब होता है कि इनमें मेल और फीमेल अलग-अलग भी पाए जाते हैं। तो कुछ ऐसी स्पीशीज़ भी हैं जो हर्माफ्रोडाइटिक हैं और कुछ ऐसी भी हैं जो डायोशियस हैं, ठीक है। और इनके जो गोनाड्स होते हैं उसमें सिर्फ एक पेयर होता है सैकीफॉर्म बॉडीज़ का, जो कि लीवर के वेंट्रल सरफेस पे यानी लीवर की ऊपरी सतह पे प्रेजेंट होते हैं। और हर्माफ्रोडाइटिक ऑर्गेनिजम्स में क्या होता है, जो इनका स्पर्म डक्ट होता है वो ओवी डक्ट के साथ, स्पर्म डक्ट मतलब वो ट्यूब जिसमें से स्पर्म पास होते हैं, और ओवी डक्ट मतलब वो ट्यूब जिसमें से एग सेल पास होता है। तो इनके दोनों डक्ट्स जो हैं वो दोनों यूनाइट हो जाते हैं, दोनों मिल जाते हैं और एक कॉमन डक्ट फॉर्म करते हैं। इनके स्पर्म्स जो हैं फ्लैजिलेट होते हैं यानी कि मूवेबल होते हैं, है ना। और इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अलावा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है जो बडिंग के द्वारा होता है या रीजनरेशन के द्वारा होता है। तो अगर हम इसके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो ये जो है इनका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बडिंग, बड क्या होती है, एक जैसे अपन आटा गूंथते में लोई तोड़ते हैं ना, ऐसे बड़े स्ट्रक्चर में से एक छोटा सा स्ट्रक्चर बाहर आता है जो, ऐसे इसमें जैसे फ्लावर की बड होती है, इसमें से एक बडिंग, बड मतलब होता है कि इनका जो नॉन रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं उसमें से एक आउटग्रोथ निकलती है, एक आउटग्रोथ निकलती है कली की तरह, और फिर वो जब बड़ी हो जाती है तो टूट के अलग हो जाती है और आगे एक नए इंडिविजुअल की तरह ग्रो करने लगती है, तो उसको हम बोलते हैं बड। तो इसमें क्या होता है कि इसकी जो बडिंग होती है, जिसका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस पूरे ऑर्गेनिज्म का जो डेवलपमेंट है अगर एसेक्सुअल तरीके से हो रहा है, है ना, तो ये इसमें सिर्फ इसका एक्टोडर्म और मीजोडर्म इन्वॉल्व होता है, इसके एंडोडर्म का कोई रोल नहीं होता एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में।
तो बड शुरू होती है एपिथेलियल प्लोरिफरेशन से, जो उसके एपिडर्मल सेल्स होते हैं ना, वो प्लोरिफरेट करते हैं मतलब मल्टीप्लाई करते हैं और मल्टीप्लाई करके एक पूरा गठान टाइप बना लेते हैं। और वो जो गठान टाइप होती है, वो कट ऑफ़ हो जाती है बॉडी से और एक एपिथेलियल वेसाइकल बनाती है। फिर ये वेसाइकल जो है वो कंस्ट्रिक्ट हो जाता है मतलब इसके बीच में एक आ, कहना चाहिए एक थोड़ी सी जगह धंस जाती है जिसके कारण ये दो भागों में विभाजित हो जाते हैं। एक आउटर पार्ट हो जाता है एक इनर पार्ट हो जाता है। तो इसका जो आउटर हिस्सा होता है है ना जो उसका फ्री सरफेस बन जाता है है ना फ्री सरफेस बन जाता है और जो इनर एरिया होता है वो उसका पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम बन जाता है। जैसे अपन पराठे भरने के लिए लोई के अंदर पूरा उसको बीच में से कंस्ट्रिक्ट करते हैं ना तो बाहर बाहर का जो हिस्सा दिखता है वो समझ लो कैलिक्स है और अंदर का जो धंसा हुआ हिस्सा होता है वो उसका डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है। और जो कंस्ट्रिक्शन होता है जो कि आउटर और इनर पार्ट्स को डिवाइड कर रहा है वो आगे जाकर इसका स्टॉक बन जाता है और कैलिक्स बन जाता है। तो इनका जो आउटर सरफेस होता है है ना, जो कैलिक्स बनता है वहीं से इनके गैंग्लियन डेवलप होते हैं और इनर सरफेस से डाइजेस्टिव ट्रैक्ट पूरा डेवलप होता है। और इसकी जो बर्ड होती है वो कौन से सेल से बनती है? पेरेंटल मीजनकाइम कहा जाता है और उससे आगे जाकर उनके गोनाड्स और मसल्स वगैरह बनते हैं। ये था इसका पूरा बडिंग का। अगर हम रीजनरेशन की बात करें तो जब एडवर्स कंडीशन आती है, जब पानी और खाने की कमी होती है और उनका ज़िंदा रहना मुश्किल हो जाता है, तब ये अपने जो कैलिक्सेस हैं, यानी इनके जो कैलिक्स है वो झड़ जाते हैं और सिर्फ क्या रह जाता है, स्टॉक और स्टोलोन्स रह जाते हैं। उनमें ये क्षमता होती है कि वो लंबे पीरियड तक बिना आ, कुछ एब्जॉर्ब किए, बिना कुछ खाए पिए रह सकते हैं। और जब इनकी कंडीशन फेवरेबल हो जाती है, जब इनको प्रॉपर टेम्परेचर, प्रॉपर पानी, प्रॉपर फूड मिल जाता है, तो वापस से इनके कैलिक्स जो है वो डेवलप होने लगते हैं। तो ये जो था आपका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन था। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें।